Hello student, welcome to vpeducation। मैं विकास पांडे आप सभी का स्वागत करता हूं vpeducation पर। आज हम इस वीडियो में क्लास थर्ड सीबीएसई पैटर्न के मैथ से एक्सरसाइज नंबर 7.3 कवर करेंगे। सो स्टूडेंट, अगर आप हमारे चैनल पर अभी नए हैं तो सबसे पहले आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को ऑल पे प्रेस कर लें। तो चलिए आइए शुरू करते हैं। पहला क्वेश्चन इसमें आपका दिया गया है Convert into paise and then add. समझिएगा, कन्वर्ट, कन्वर्ट मीन्स बेटा क्या होता है, बदलना। क्या होता है, बदलना। इनटू पैसे, किसमें चेंज करना है आपको, पैसे में बदलना है। एंड देन ऐड, उसके बाद आपको क्या कर देना है, इसको ऐड कर देना है। ऐड यानी जोड़ देना है, ठीक है। पहले सबसे पहले जो भी क्वेश्चंस दिए गए हैं उनको कन्वर्ट करना है, आपको चेंज करना है, बदलना है, किसमें, पैसे की यूनिट में बदलना है, एंड देन ऐड कर देना है। ओके, तो चलिए आइए देखते हैं क्वेश्चन नंबर वन। इसमें आपका दिया गया क्या, thirty six rupees and forty five paise and twelve rupees and twenty five paise. अब आप देख रहे हैं यहाँ पे आपको क्या करना है, थर्टी सिक्स rupees दिखा गया, ठीक है। तो हम रुपए को ही तो पैसे में बदलेंगे बेटा। यहाँ पे आपका देख रहे हैं एक यूनिट दिया गया पैसे में। अब आपको बोला गया था कि पैसे में ही कन्वर्ट करना है, तो जो इतनी वैल्यू आपको दिखाई दे रही है फोर्टी फाइव पैसे, ये तो ऑलरेडी पैसे में है, तो इसको आपको नहीं कन्वर्ट करना है। किसको कन्वर्ट करना है, जो थर्टी सिक्स rupees है इसी को आपको कन्वर्ट कर देना है पैसे में, ठीक है। एंड दिया गया और दो वैल्यू आपके पास है, एक है ट्वेल्व rupees यहाँ पे आप देख सकते हैं, और इसके साथ पैसा कितना है, ट्वेंटी फाइव पैसा है, ठीक है। तो आपको करना किसको किसको है, आपको करना है ट्वेल्व rupees को convert and thirty six rupees को कन्वर्ट कर देना है। तो सर ये फोर्टी फाइव पैसे का क्या करेंगे बेटा, हम बता दें आपको कि थर्टी सिक्स rupees को कन्वर्ट करके फोर्टी फाइव पैसे को उसमें ऐड करके टोटल एक साथ पैसे में बताना है, ठीक है। तो चलिए आइए समझते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, सबसे पहले आप ये जान लीजिए कि वन rupees में कितने पैसे होते हैं, ठीक है। तो वन rupees इक्वल आपके हंड्रेड पैसे होते हैं। समझ में आया, एक रुपया बराबर क्या होता है, सौ पैसा होता है। जो आपका वन rupees का कॉइन्स देखते हैं ना, उसमें आपका सौ पैसा होता है। कितना पैसा, सौ पैसा होता है, ठीक है। तो आपको जब ये पता है कि वन rupees इक्वल वन हंड्रेड पैसे होते हैं, तो हम क्या करेंगे, इसी वन हंड्रेड में थर्टी सिक्स से मल्टीप्लाई कर दें, तो आपको थर्टी सिक्स में कितने पैसे होते हैं, थर्टी सिक्स rupees में कितने पैसे होते हैं वो पता चल जाएगा, ठीक है। तो चलिए आइए समझिए। सबसे पहले आपको थर्टी सिक्स को ही तो कन्वर्ट करना है, तो थर्टी सिक्स rupees हम लिखेंगे, इंटू कर देंगे हंड्रेड से, क्योंकि वन rupees इक्वल हंड्रेड पैसे होते हैं। तो आप जब उसी नंबर में सौ से गुणा करा देंगे तो आपको पता चल जाएगा। तो thirty six into one hundred plus forty five, forty five क्या बेटा, ये जो पैसे में था आपका ऑलरेडी जो एक यूनिट, उसी को हमने यहाँ पे फोर्टी फाइव ऐड करने के साथ राइट कर लिया, ठीक है। तब तो thirty six into one hundred plus forty five, इसी फार्मूला के नीचे यही नंबर आपको राइट कर देना है। वन के नीचे वन Rupees के नीचे थर्टी सिक्स का बताना है तो थर्टी सिक्स लिख देंगे और वन हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देंगे और जो पहले से आपका पैसे में है उसको उसमें हम क्या कर लेंगे, ऐड कर लेंगे, जोड़ लेंगे, ठीक है। तो ये हो गया। और उसके बाद बोला गया था क्या करना है, ऐड करना है आपको, तो दूसरी वैल्यू आपकी दी गई है क्या, ट्वेल्व Rupees, तो हम लिखेंगे ट्वेल्व इंटू वन हंड्रेड, क्योंकि इसको हमको पैसे में बदलना है, ठीक है। इसके साथ ट्वेंटी फाइव पैसे हैं तो प्लस के साइन के साथ ट्वेंटी फाइव पैसे और दोनों को हम कर देंगे किसमें, ब्रैकेट में। समझ में आया। और उसके बाद हम इसको सॉल्व करेंगे, थर्टी सिक्स वन इज क्या होता है थर्टी सिक्स, और थर्टी सिक्स का जीरो में आप टेबल कराएंगे तो जीरो हो जाएगा, थर्टी सिक्स में से जीरो में कराएंगे टेबल तो जीरो हो जाएगा, तो आ गया आपका कितना थर्टी सिक्स थाउजेंड, ठीक है। एंड then इसको आप जब आप सॉल्व कराएंगे तो थर्टी सिक्स का इंटू करना यानी गुणा कराना है आपको हंड्रेड में, ठीक है। तो थर्टी सिक्स इंटू करेंगे वन में तो आपका क्या आ जाएगा, थर्टी सिक्स आ जाएगा, और थर्टी सिक्स का जीरो में तो जीरो, थर्टी सिक्स का जीरो में तो जीरो। समझ में आ गया आपको। तो ये आ गया आपका three thousand six hundred plus forty five जोड़ना है हमको, ऐड करना है, तो हम राइट कर लिए, ब्रैकेट लग गया आपका। आगे की वैल्यू सॉल्व करिए, देखिए आगे क्या दिया गया था, ट्वेल्व इंटू वन हंड्रेड था, तो ट्वेल्व का वन में कराएंगे टेबल तो आपका क्या आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा, और ट्वेल्व का जीरो में कराएंगे तो जीरो, ट्वेल्व का जीरो में कराएंगे तो जीरो। समझ में आया। और ट्वेंटी फाइव को प्लस करना है तो हम प्लस के साइन के साथ इसको ब्रैकेट के साथ राइट कर देंगे। अब अगली लाइन में आपको क्या कर देना है, इन दोनों को ऐड कर देना है। तो जो यहाँ आप देख सकते हैं इसका वंस क्या है, जीरो है, इसका वंस क्या है, फाइव है, तो जीरो और फाइव को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, फाइव आएगा। और फिर यहाँ पे आप इसका टेंस देख सकते हैं क्या है, जीरो है, इसका टेंस आपका फोर है, तो फोर और जीरो मिलके क्या हो गया, फोर। इधर का आप सारे नंबर खत्म हो गए, हमारे पास कुछ नहीं है, तो थर्टी सिक्स बचा हुआ है, तो थर्टी सिक्स हम राइट कर लेंगे। तो आ गया आपका टोटल, ये पैसे में कन्वर्ट हो गया, क्या आ गया बेटा, ये आ गया आपका three thousand six hundred forty five पैसे, ठीक है। अगला देख सकते हैं आपका, इन दोनों को ऐड करने के बाद यहाँ दो जीरो है आप देख सकते हैं, यहाँ दो नंबर्स हैं, तो दोनों को जो हम जीरो जीरो में ट्वेंटी फाइव को ऐड करेंगे तो क्या होगा, ट्वेंटी फाइव ही आएगा। और उसके बाद ट्वेल्व इधर है नंबर, तो ट्वेल्व को हम राइट कर लेंगे एक साथ, ये हो गया आपका one thousand two hundred twenty five. समझ में आ गया, ये हमने ऐड करके राइट कर लिया। अब क्या बोला गया था कि ये आपका पैसे में कन्वर्ट हो गया दोनों वैल्यू, अब दोनों को ऐड करना था, बोला गया था ना कि दोनों को ऐड करना है कन्वर्ट करने के बाद। तो आप चलिए इनको ऐड कर लीजिए, आप देख सकते हैं ऐड करेंगे हम तो फाइव और फाइव इसका वंस प्लेस से क्या हो जाएगा, फाइव फाइव टेन, टेन का जीरो कैरी वन है। उसके बाद आपका यहाँ फोर है, यहाँ टू है, तो फोर और टू क्या होता है, सिक्स होता है, कैरी वन मिला के सेवन हो गया। अगला नंबर आपका यहाँ टू है, यहाँ आपका क्या है, सिक्स है, तो सिक्स और टू हो गया कितना, एट हो गया, ठीक है। और अगला नंबर यहाँ पे आपका क्या है, थ्री है, यहाँ पे वन है, तो थ्री और वन मिलके क्या हो गया, फोर हो गया, ठीक है। तो ये इन दोनों पैसों का आया है, क्या ऐड आया है, तो दोनों कन्वर्ट होके कितने पैसे बन गए बेटा, four thousand eight hundred seventy पैसे बन गए हैं। I hope आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। तो चलिए अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। ये रहा आपका इस एक्सरसाइज का question number two, twenty five rupees twenty two paise and six rupees and five paise. इसको आपको कन्वर्ट करना है सबसे पहले पैसे में, तो किसको कन्वर्ट करेंगे आप सब, ट्वेंटी फाइव rupees वाले को कन्वर्ट करेंगे और ट्वेंटी फाइव जो पैसा है उसी को उसमें ऐड करेंगे। वैसे आपको दूसरे वाले के साथ भी करना है, सिक्स rupees है यहाँ फाइव पैसे हैं, तो सिक्स rupees को कन्वर्ट कर देंगे पैसे में और फाइव पैसे उसमें ऐड कर लेंगे। तो चलिए, जब हम रुपए से पैसे में बदलते हैं तो बेटा क्या करते हैं, वन हंड्रेड से मल्टीप्लाई कराते हैं, क्योंकि वन rupees इक्वल वन हंड्रेड पैसे होते हैं, ठीक है। तो twenty five into one hundred plus twenty two लिख लेंगे, क्योंकि ट्वेंटी टू पैसा इसमें ऐड करना है। वही सेम प्रोसेस इसके साथ six into one hundred plus five कर लेंगे, ठीक है। और उसके बाद इन दोनों का मल्टीप्लाई कराएंगे तो आ जाएगा आपका कितना, two thousand five hundred plus twenty two, इन दोनों का क्या हंड्रेड सिक्स आर क्या हो जाता है, सिक्स हंड्रेड प्लस फाइव ऐड कर लेंगे, ब्रैकेट लगा लेंगे। उसके बाद आपको क्या कर देना है, इन दोनों को ऐड करेंगे तो two thousand five hundred twenty two plus six hundred five आ गया, ठीक है। एंड then उसके बाद इनको आपको क्या करना है, ऐड कर लेना है, और ऐड करने के बाद आपका वैल्यू आ गया कितना, three thousand one hundred twenty seven. किसमें, ये पैसे में हुआ है। किसमें हुआ है बेटा, ये पैसे में कन्वर्ट हो गया है। I hope आपको समझ में आ गया होगा। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पर। सो स्टूडेंट, ये रहा आपका question number third, twenty six rupees and twenty seven paise हैं and fourteen rupees and thirty five paise है। कितना rupees है बेटा, फोर्टीन rupees है। कितना rupees है, फोर्टीन। तो सेम प्रोसेस जैसे हमने आपको अभी दो क्वेश्चन में समझाया वैसे ही आपको सेम टू सेम ऐसे करना है। आप लोग अच्छे से इसको अपनी कॉपी पर कवर कर लीजिए, राइट कर लीजिए, ठीक है। तो चलिए चलते हैं अगले प्रश्न पर। ये रहा आपका प्रश्न नंबर चार, क्वेश्चन नंबर फोर है, twenty eight rupees and sixty paise. तो ट्वेंटी एट को हम पैसे में बदलेंगे सबसे पहले, क्योंकि ये रुपया में है, और सिक्सटी उसमें पैसे को क्या करेंगे, ऐड करेंगे। फोर्टी टू rupees को आपको पैसे में बदल देना है एंड ट्वेंटी पैसे उसमें ऐड कर लेना है। तो हमने आपको बता ही दिया है कि वन rupees इक्वल वन हंड्रेड पैसे होते हैं। तो जब आपको रुपए से पैसे में बदलना होगा तो आपको वन हंड्रेड से मल्टीप्लाई कर देना है उसी नंबर में, ठीक है। तो ये सारा प्रोसेस कराने के बाद आपका पहले तो आ गया है क्या, ट्वेंटी एट rupees और सिक्सटी पैसे में टोटल बन के आ गया two thousand eight hundred sixty paise, और सेकंड वाले नंबर में आपका आ गया है कितना, फोर थाउजेंड टू हंड्रेड ट्वेंटी पैसे, ठीक है। तो ये आ गया आपका पैसे में दोनों वैल्यू कन्वर्ट हो गया एंड then इसको आपको कर लेना है ऐड। सो स्टूडेंट, आपकी पूरी की पूरी वैल्यू आ गई है कितना, सेवन थाउजेंड एट्टी। क्या आ गया, सेवन थाउजेंड एट्टी। तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। ये रहा आपका प्रश्न नंबर टू, क्वेश्चन नंबर टू है, बी है। आप देख सकते हैं क्या करना है हमको, ऐड मीन्स जानते हैं क्या होता है बेटा, ऐड मीन्स होता है जोड़। क्या होता है जोड़। हम जब आपस में दो नंबरों को जोड़ते हैं, ऐड करते हैं, तो उसी को हम क्या कहते हैं, जोड़ना जोड़ कहलाता है, यानी ऐड कहलाता है, ठीक है। तो यहाँ पे आपकी दो वैल्यू दी गई है, आप देख सकते हैं थर्टी सिक्स rupees, यहाँ पे साइन लगा है rupees का, देख सकते हैं, तो थर्टी सिक्स rupees eighty five पैसे। आप जानते हैं कि डेसिमल के बाद जो नंबर्स राइट किए गए होते हैं वो किस में होते हैं, पैसे में होते हैं। अगर हम Money में देखें तो डेसिमल के बाद वाला नंबर आपका पैसा होता है। क्या होता है, पैसा, और इसका शॉर्ट फॉर्म क्या, पी होता है, तो पी फॉर पैसा। कहीं पे ऐसे एट्टी फाइव पी लिखा है तो मतलब ये एट्टी फाइव पैसे हैं, ठीक है। तो आप देख सकते हैं अगला है आपका क्या, थर्टी सेवन rupees, डेसिमल लगा है बीच में और उसके बाद आपका जीरो फाइव पैसे हैं। तो आपको क्या करना है, इनको ऐड करना है, तो फाइव और फाइव हो जाएगा कितना आपका, जीरो कैरी वन, एट में जीरो ऐड करना है आपको, तो एट और जीरो मिलके हो गया एट और कैरी वन था तो मिलके हो गया कितना, नाइन। क्या हो गया बेटा, नाइन हो गया, आप देख सकते हैं। और अगला डेसिमल डाउन डेसिमल आपको लगा लेना है, ऐसे डेसिमल के नीचे डेसिमल, बिंदी के नीचे बिंदी लगा लेना है। उसके बाद आपको सिक्स और सेवन को ऐड करना है तो क्या आएगा, थर्टीन, थर्टीन का लिखेंगे थ्री कैरी वन, उसके बाद थ्री थ्री सिक्स, सिक्स और वन हो गया सेवन, ठीक है। तो आप देख सकते हैं इस तरीके से आपको इसमें जितने भी ऐड दिए गए हैं आपको कंप्लीट करना है। तो आप ये क्वेश्चन वन है, ये क्वेश्चन टू, क्वेश्चन थ्री और क्वेश्चन नंबर फोर, ठीक है। ऐड का देख सकते हैं, इसके डाउन साइड चलिए, तो ये रहा question number five and question number six, okay. तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर बेटा सी, इसी एक्सरसाइज का जो कि दिया गया क्या, find the sum. Find means बताइए, द सम मीन्स जोड़। सेम क्वेश्चन है, आप देख सकते हैं इनका क्या कर लेना है आपको, जोड़ बताना है, ऐड बताना है।
फाइव और फाइव टेन का ज़ीरो कैरी वन हो गया।
तो सबसे पहले आपको अपनी कॉपी पे अरेंज करना है इसको कॉलम में इस तरीके से अच्छे से। और यहाँ पे आप देख सकते हैं अपर केस में यहाँ पे rupees का साइन दिया गया फर्स्ट बॉक्स में, तो आपको ऐसे rupees का साइन पहले ड्रॉ करना है। लेफ्ट साइड होता है, उसके राइट साइड में आपका क्या होता है, पैसा होता है। तो ये आपका पैसा का साइन दिखाई दे रहा है, यानी पी फॉर पैसा, ठीक है। और आ, ये आपका न्यू सिंबल आप rupees है, तो आप ये देख सकते हैं, ठीक है। इसके डाउन साइड हम सारे के सारे नंबर rupees वाले लिखेंगे, रुपए वाले, और इधर आप राइट साइड क्या पैसे वाले लिखेंगे, ठीक है। तो इस तरीके से आपको सबसे पहले क्वेश्चन को अरेंज करना है किसमें, कॉलम में, और कॉलम में अरेंज करने के बाद उसको आपको अच्छे से ऐड कर देना है। तो आप देख सकते हैं ये है आपका क्वेश्चन नंबर टू, इस तरीके से करना है। डाउन साइड में ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर थ्री, कौन सा है ये क्वेश्चन नंबर थ्री है सी का, और इसको आपको इस तरीके से करना है। ओके स्टूडेंट, तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। सो स्टूडेंट ये रहा आपका question number D, arrange in columns and add. Same question है जैसे हमने आपको उस, उसमें समझाया है कि अरेंज इन कॉलम करना है आपको। सबसे पहले कॉलम, इसी को हम क्या कहते हैं, कॉलम। जब हम इसको स्ट्रेट राइट कर देते हैं, यानी सबसे पहले जो नंबर आपका दिया गया उसको अच्छे से अरेंज कर लेंगे, उसके बाद दूसरा नंबर उसके नीचे अरेंज करेंगे और तीसरा नंबर उसके नीचे अरेंज करेंगे। तो ठीक है, तो आपका आप देख सकते हैं ये डेसिमल वाले सारे नंबर्स हैं। तो आपको क्या करना है, इनको अरेंज करते समय बहुत ही ध्यान से करना है। तो चलिए इसको सबसे पहले अरेंज करते हैं हम सब। तो फर्स्ट नंबर आपका दिया गया है क्या, 224, ये क्या है आपका rupees है। तो हम क्या राइट करेंगे, सबसे पहले आप rupees ऊपर साइन बना लीजिए कि इधर के सारे नंबर्स आपके rupees के हैं, और उसके बाद आपके इधर के सारे नंबर पैसे के हैं, तो आपका 224 rupees है तो हमने राइट कर दिया। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ क्या है, डेसिमल है तो आपको डेसिमल लगा लेना है और उसके बाद आपका 45 पैसा था तो हमने राइट कर लिया। एंड देन अगला नंबर आपका है 34 rupees है, तो आपका देख सकते हैं इसमें क्या है, आपका फोर वंस प्लेस का नंबर है तो हमने फोर को वंस प्लेस पे राइट किया और थ्री आपका टेंस प्लेस का नंबर है तो हमने थ्री को टेंस प्लेस के नीचे राइट किया। इसका हंड्रेड नंबर नहीं दिया गया था आप देख सकते हैं, तो हमने हंड्रेड को क्या कर दिया, जीरो कर दिया है। ठीक है, क्या कर दिया, जीरो। तो आप जीरो लगा सकते हैं, जो नंबर इसमें नहीं दिए गए हैं जिनके नीचे ब्लैंक स्पेसेस आएंगे वहां पे आप जीरो लगा सकते हैं। ठीक है, और उसके बाद इसके साथ दिया गया था थर्टी पैसे, तो आपने थर्टी पैसे यहाँ पे राइट कर लिया। ठीक है, अगला आप देख सकते हैं जीरो पॉइंट सिक्स जीरो है तो इसका होल नंबर जीरो है, तो आप होल नंबर को क्या कर लेंगे, वंस के डाउन जीरो लगाइए और जो भी प्लेसेस इसके नहीं दिए गए उसको आप जीरो कर सकते हैं या तो आप नहीं भी कर सकते हैं, लेकिन अगर हम जीरो कर लेंगे तो इसके सारे प्लेसेस फिलअप हैं और इसको ऐड करने में हमको ईजी होगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं सिक्सटी पैसे था तो हमने सिक्सटी पैसे को यहाँ पे राइट कर लिया एंड देन उसको ऐड कर लेना है जैसे हमने आपको पिछले क्वेश्चन में समझाया। ओके, तो आई होप आपको समझ में आ गया होगा। तो इस तरीके के इसमें जितने भी क्वेश्चन हैं आपको सॉल्व करना है और इसका ऐड देख सकते हैं आप, दिया गया फाइव जीरो जीरो तो हो गया क्या, फाइव हो जाएगा, क्योंकि फाइव में जीरो ऐड करेंगे फाइव, फाइव में जीरो ऐड करेंगे फाइव। ओके, उसके बाद फोर और थ्री हो जाएगा आपका क्या, सेवन, और सेवन में सिक्स ऐड कर देंगे तो हो जाएगा आपका थर्टीन, थर्टीन का थ्री कैरी वन हो गया, डेसिमल के नीचे डेसिमल आ जाता है बेटा। उसके बाद आप देख सकते हैं फोर फोर एट और वन कैरी मिलके हो गया नाइन और थ्री और टू हो गया आपका फाइव। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे टू है, सारे नंबर नीचे जीरो है तो हमने टू राइट कर दिया। तो ये आपका आ गया क्या, two hundred fifty nine rupees and thirty five paise. समझ में आ गया आप सबको। तो इस तरीके से आपको इसमें जितने क्वेश्चन दिए गए हैं कवर करना है। तो आप देख सकते हैं ये क्वेश्चन नंबर आपका टू है, आपको इस तरीके से इसको अरेंज करना है एंड देन उसको ऐड करना है। और डाउन साइड में आप देख सकते हैं ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर थर्ड। ठीक है, तो चलिए चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। ये रहा आपका क्वेश्चन नंबर बेटा फोर, आप देख सकते हैं। सबसे पहले इसको अरेंज करिएगा। अच्छा, प्लेसेस को अच्छे से ध्यान में रखते हुए कि होल को होल के नीचे राइट करना, यानी जो rupees वाले नंबर है उनको rupees के नीचे और जो पैसे वाले नंबर है उनको पैसे के नीचे, उनके प्लेस के अकॉर्डिंग राइट करना है। ठीक है, तो ये था आपका क्वेश्चन, ऐड करना था आपको अरेंज करके, तो हमने वन बाई वन क्लियर कर लिया है।